आज हम बात करने वाले हैं कि आलू की फसल को पाले से कैसे बचाएं और अगेती और पछेती जुलसा इस समय बहुत तरी से बढ़ रहा है उसको कंट्रोल में कैसे करें और देखिए हमारी आलू कितनी हेल्दी कितनी स्वस्त दिख रही है तो आपकी भी आलू आलू की जो फस अगार के धब्बे बनते हैं उनका रंग भूरा होता है और बाद में जब रोग बढ़ जाता है तो उस समय उनका रंग काला पढ़ लगता है यह रोग फसल जब 4-5 हपते की होती है उस समय ज्यादा लगता है और जो पछेती जुलसा होता है वह फाइट ओप थोरा इन्प कंद होते हैं उनका आकाड चोटा रहे आता है और फसल जो है वह कम जो दिखने लगती है उनका जो पत्तियों से फोटो संथिस होती है नहीं होता है요 हुआ कम हो जाता है इस लिए ŁU की जो गंद होते उनकी ग्रोध नहीं हो पाती है तो आज हम इस वीडियो में आलू के इन अगर आप आलू में आलू की फसल में बुवाई के बाद जब एक महीने की फसल हो जाती है उसके बाद अगर आप लगातार कारबंडा जिम या मैंको जब का छड़काओ लगातार आप करते रहते हैं पंद्रा दिन के अंतर पर तो आपकी फसल में यह नहीं लगता है लेकिन अगर आपकी फसल में यह लग चुका है तो आपको इस्हेँ थोड़ा हार्ड kemical होता है उसका इस्प्रे करना पड़ेगा हम आपको बता रहे हैं ऐसा chemical जिससे आपको दोनों जो आपके रोक होते हैं अगेटी और पछेटी अगर आप इसका इसप्रे करते रहेंगे और अ तो यह जुल्सा का संकेत नहीं है, इसमें क्या है कि नमी बहुत ज्यादा मात्रा में है, आप देखेंगे जमीन के मिट्टी में, तो नमी जो है बहुत ज्यादा है, ऐसी कंडिशन आप अपने खेत में ना आने देजिए, आलू की फसल पानी के प्रत बहुत ही संवर्दन सिल होती है, इसलिए इस अवस्था को अपने खेत में ना आने देजिए, और उसमें पर्यावत मात्रा में नमी बनाया रखिए, ज्यादा ना होने चाहिए नमी, अब देखिए जब आपको जुल्सा लगेगा आपकी खेत में, तो पिछेती जुल्सा में आपके पौधे की पत बोल्ड के नाम से आती है, उसमें 50 ग्राम की पूडिया निकलती है, उस दवा को आपको लेना है और छड़काओ करना है, यह दवा एक किलो के पैकेट में आती है, और अंदर इसके 20 पूडिया निकलती है, और 20 टंकी की यह दवा होती है, तो 50 ग्राम की पूडिया आपको एक टंकी में डालनी होती है और छिड़काओ करना होता है हर 15 दिन पर आप इसका स्प्रेय कर सकते हैं इसमें मेटाल अक्जिल और मैंको जो बहुत अच्छी मात्रा में होता है इसलिए बहुत इफेक्टिव दवा है यह दोनों रोगों का कंट्रोल अथ्य से कर लेती है और अ जाती है इस दवा का आपको 25 ग्राम पर टंकी के हिसाब से लेना है दोनों दवाओं को अच्छे से मिक्स करके आपको दो इस्प्रेय करने के बाद 15 दिन के अंतर पर आप दूसरा कर दिजिए तो आपकी फसल बिल्कुल इस तरीके से हो जाए यह देखिए पतिया कितनी खि आपका दोस्तों